इस लेसन में हम देखेंगे कि हम अपना डोमेन नेम कैसे चूज कर सकते हैं और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली कि डोमेन नेम होता क्या है। सो क्वेश्चन जो आप लोगों के दिमाग में भी इस वक्त चल रहा होगा कि ये ये क्या लगे हुए हैं डोमेन, ये क्या नेम, ये डोमेन नेम आखिर होता क्या है। So domain name is the address of your website. It is the URL that people type in the browser to access your website. In simple terms, if your website was a house, your domain name will be its address. इसकी मैं आपको सिंपल सी एग्जांपल देना चाहूँगा कि जब आप अपने फ़ोन में अगर आपने किसी का नंबर नहीं सेव किया हुआ और आपको कोई कॉल करता है तो क्या दिखता है आपको अपने फ़ोन में? आपको एक नंबर दिखता है। लेकिन अगर आपने वही नंबर सेव किया हो तो आपको अपने दोस्त या अपने फैमिली मेम्बर का नाम दिखता है। सो, उधर भी यही हो रहा होता है कि हमारे इंटरनेट पे बहुत सारे आईपी एड्रेसेस एग्जिस्ट करते हैं। सो वेबसाइट को एक्सेस करने के दो तरीके होते हैं कि या तो आप उस वेबसाइट का नाम या यूआरएल अपनी ब्राउज़र में लिखते हैं या आप उसका आईपी एड्रेस अपने ब्राउज़र में लिख के उस वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं। And the way the internet works is कि ज़्यादातर वो जो आईपी एड्रेस का नंबर होता है वो हिडन होता है, इसीलिए हमें उसको याद करने की ज़रूरत नहीं है। So just like your mobile phone, if you want to call someone, आप क्या करते हैं, आप उसका कॉन्टैक्ट एड्रेस या उसका सॉरी नाम जो है वो सर्च करते हैं अपनी डायरेक्टरी में एंड यू टाइप इट। उसी तरह अगर आपने कोई वेबसाइट एक्सेस करनी हो तो आप उसका नाम टाइप करते हैं and that name is known as the domain name. So example लेते हैं गूगल की। गूगल का डोमेन नेम क्या है? गूगल का domain name is google dot com. DigiSkills की एग्जांपल लेते हैं। ये वेबसाइट जिधर आप हमारा कोर्स विजिट भी कर रहे हैं, हमारा कोर्स देख भी रहे हैं और सारे लोगों के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं, लर्न कर रहे हैं इस कम्युनिटी में, उसका डोमेन नेम क्या है? It's digiskills dot P K. इसी तरह अगर आप यूट्यूब पे जाते हैं और वीडियोस देखते हैं रोज, तो यूट्यूब का डोमेन नेम क्या है? It's YouTube dot com. So these are a few of the many, और I should say million examples of domain names जो online एग्जिस्ट करते हैं। और online इस तरह के बेतहाशा डोमेन नेम्स हैं, डिफरेंट उनकी टाइप्स हैं, डिफरेंट उनकी फॉर्म्स हैं, जो कि हम थोड़ी डिटेल में आपको और बताएंगे। But just to give you a sense कि डोमेन में दो पार्ट्स होते हैं। So domain name has two parts, एक उसका नाम उस also known as the name, that's the first part. The second part is known as the extension. वो उस डोमेन की एक्सटेंशन होती है। सो, अगर आपको यहाँ पे हमारी एक एग्जांपल नज़र आ रही हो तो सबसे पहले आपको नज़र आएगा www.example.com। इसमें जो www है that's the subdomain, example is the main domain and dot com is the extension. और online डिफरेंट तरह के नाम, डिफरेंट तरह की एक्सटेंशंस एग्जिस्ट करती हैं। ये आप पे है, आपने देखना है कि कौन सा डोमेन नेम आप एक्वायर करना चाह रहे हैं और कौन सा डोमेन नेम अवेलेबल है और कौन सा डोमेन नेम आपके लिए, आपकी वेबसाइट के लिए, आपके ब्रांड के लिए सही रहेगा। कुछ क्वेश्चन जो शायद आपके जहन में आ रहे हों, can I have two domain names for one website? इसका थोड़ा एक ट्रिकी आंसर है, करने को आप कर सकते हैं लेकिन it's not recommended and it's very difficult and it's very tricky, so please ये ना करें। ज़्यादा अच्छा सवाल अगर एक और आपके जहन में आए कि can I buy a domain name which is already in use, क्या आप एक ऐसा डोमेन नेम खरीद सकते हैं जो ऑलरेडी इन यूज है? The short and sweet answer to this is no. अगर किसी और ने वो डोमेन नेम एक्वायर किया हुआ है और वो डोमेन नेम ऑलरेडी यूज कर रहा है तो आप उस डोमेन नेम को यूज नहीं कर सकते। हाँ, आप किसी से डोमेन खरीद ज़रूर सकते हैं for a for a bigger price, लेकिन कोई और अगर ऑलरेडी उस डोमेन को यूज़ कर रहा हो तो आप वो डोमेन यूज़ नहीं कर सकते। I want to give you a few tips on buying a domain name. Domain name is going to be something जो आपके साथ काफ़ी अरसे रहेगा, काफ़ी ज़्यादा आपको भी याद रहेगा और आपकी विजिटर्स को भी याद रहेगा, आपके क्लाइंट्स को भी याद रहेगा। तो ज़रूरी है कि आप ऐसा डोमेन नेम, अम, रिसर्च करके सिलेक्ट करें जो कि आपके ब्रांड को, आपकी पर्सनालिटी को दिखाता हो। So I am going to give you a few tips. सबसे पहली टिप से स्टार्ट करते हैं, वो है कि dot com domain name select करें। सो इंटरनेट पे बहुत एक्सटेंशंस हैं, उन एक्सटेंशंस में the most popular extension is dot com. इसी तरह आपको काफ़ी वेबसाइट्स हैं जो इस एक्सटेंशन से याद होंगी, Google dot com, Facebook dot com, YouTube dot com. ये, ये एक्सटेंशन इंटरनेट पे सबसे पॉपुलर डोमेन नेम एक्सटेंशन है। सो कोशिश करें कि अगर आपको डॉट कॉम डोमेन मिल सकता है तो डॉट कॉम डोमेन लें। एक और टिप।
is, बल्कि एक और क्वेश्चन जो शायद आपके जहन में आएगा वो ये कि why is what if dot com is taken, तो मैं और कौन सी डोमेन एक्सटेंशंस, अ, यूज़ कर सकता हूँ? आप डॉट पी के भी यूज़ कर सकते हैं, आप डॉट ब्लॉग भी यूज़ कर सकते हैं, आप डॉट को जो कि एक और एक्सटेंशन है जो कि काफ़ी पॉपुलर हो रही है इंटरनेट पे अब, वो भी यूज़ कर सकते हैं। और इनको एक्सटेंशंस को यूज़ करने के लिए आपको कोई एडेड पैसे नहीं देने पड़ते। Most of these extension come at the same price which we will tell you later on, क्योंकि finding a dot com domain is really hard. एक और टिप, यूज कीवर्ड्स। अगर आप फूड बिजनेस पे हैं तो having a keyword as food in your domain name is a good idea. अगर आप एजुकेशन के बिजनेस में हैं तो एजुकेशन या एड का लफ्ज यूज करना उस डोमेन नेम में इज अ गुड आइडिया। आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन सा कीवर्ड चूज करेंगे, but keyword helps define your business and search engines like Google love keywords. SEO के लिए, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के लिए keywords are very important and keywords are very crucial. Keep it short. अगर आपका नाम शॉर्ट एंड स्वीट होगा तो लोगों को आपका नाम याद रहेगा। ये उसी तरह है जिस तरह रियल लाइफ में अगर आपका नाम इजी है और is easy to remember, so people will remember this short and sweet name, and similarly goes for your domain name as well. इसके अलावा टिप ये है कि आप अपने डोमेन नेम का ऐसा इंतखाब करें कि वो प्रोनाउंस करना और स्पेल करना आसान हो और लोगों को याद रहे, क्योंकि अगर लोग उसको प्रोनाउंस नहीं कर सकेंगे, स्पेल नहीं कर सकेंगे, तो लोगों के लिए बहुत मुश्किल होगा उस डोमेन नेम को याद करना और वो भूल जाएंगे और गलत वेबसाइट का एड्रेस टाइप करेंगे। मेक इट ब्रांडेबल, अपने ब्रांड को समझें, देखें कि डोमेन नेम में आपका ब्रांड कैसे सामने आ रहा है। अवॉइड डैश और हाइफन्स। अगर आपके डोमेन नेम में कोई डैश या हाइफन्स हैं तो कोशिश करें उन्हें ना यूज़ करें, क्योंकि लोगों को डैश और हाइफन याद करने में बहुत मुश्किल होती है। तो अगर मेरी वेबसाइट होती साद हामिद डॉट कॉम और मैं आपको कहता साद डैश हामिद डॉट कॉम, तो आपको याद करना मुश्किल होता है या शायद आप भूल जाते हैं। इसलिए मेरी वेबसाइट है Saad Hamid dot com, please visit कीजिएगा। अवॉइड नंबर्स। अगर आप नंबर्स डालेंगे अपने डोमेन नेम में तो उसको याद करना भी मुश्किल होगा, साथ-साथ उसकी ब्रांडिंग में आपको इशू हो सकता है। So avoid that as well. Avoid trademarked names, और ये एक बहुत क्रूशियल पॉइंट है। सो फॉर एग्जांपल अगर कोई ट्रेडमार्क ब्रांड है लाइक के एफ सी या मैकडोनल्ड, उसको आप डोमेन नेम में नहीं यूज कर सकते, आपके लिए कॉपीराइट का मसला होगा। So please avoid to use certain names. Get creative.
अच्छा नया नाम सोचें जो लोगों ने पहले ना कभी सुना हो। एक मैंने आपको एग्जांपल दी थी पहले मैंगोबाज। अब मैंगोबाज का टेक्निकली कोई मतलब भी नहीं है, लेकिन it's a good creative name, it has a recall. So have certain domains which have a good recall. Explore new extensions, जिस तरह DigiSkills के साथ है digiskills dot P K, इसी तरह डॉट को भी एक ऑप्शन है जो आप एक्सप्लोर कर सकते हैं, डॉट ब्लॉग भी है। ये एक्सटेंशन जरूर एक्सप्लोर करें। और एक क्वेश्चन जो आपके जहन में आया हो कि क्या मैं अपने डोमेन नेम को चेंज कर सकता हूं? टेक्निकली आप डोमेन नेम को तो नहीं चेंज कर सकते, आप नया डोमेन ज़रूर ले सकते हैं और अपनी वेबसाइट उस पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बट डोमेन नेम कहाँ से रजिस्टर करें? सो, कुछ वेबसाइट्स जिनका मैं आपको बताना चाहूँगा, Namecheap dot com, one of my favourites. You can go to Namecheap dot com and get a very cheap domain name. You can go to Bluehost dot com, Bluehost पे जाके आपको एक अच्छा डोमेन मिल सकता है। आपको गो डैडी डॉट कॉम पे डोमेन मिल सकता है, आपको होस्ट गेटर डॉट कॉम पे डोमेन मिल सकता है। Will I get hosting when I buy a domain name? That must be a question जो आप सोच रहे हो। नॉट नेसेसरली, अगर आप परचेज करेंगे तो आपको मिलेगी, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आपको अपने डोमेन नेम के साथ होस्टिंग मिले। The last and most important question कि आपका डोमेन नेम कितने का पड़ेगा, आपको कितना कॉस्ट करेगा? नॉट मोर देन ऑलमोस्ट हज़ार रुपये से पंद्रह सौ रुपये। Ten dollars is the cost for a domain name for one year. एक साल के लिए आप एक डोमेन नेम ले सकते हैं just for ten dollars. And with that you are one step closer to launching your dream website with WordPress. So good luck.